NAMASKAR, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ राजमा चावल की कम्बो रेसिपी, जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगी और ये खाने में भी बहुत ही लाजवाब है। तो देखिए, ये देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है और मेक श्योर आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। सच में ये टू गुड है। तो चलिए शुरू करते हैं, बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर राजमा लेंगे और राजमा को ओवरनाइट तक पानी में भिगो कर रख देंगे। इसकी खासियत यह है कि मैं आपको इसे कुकर में नहीं, कढ़ाई में बनाकर दिखाऊंगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर सारे राजमा पानी समेत कुकर में ऐड कर दूंगी और इसमें और इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूंगी एक गिलास पानी और साथ में मैं ऐड करूंगी सॉल्ट और उसी के हिसाब से थोड़ी सी हल्दी और इसे पाँच से आठ सीटी आने तक गैस पर रख दूंगी। तो चलिए इसे गैस पर रख देते हैं और इसे पाँच से आठ सीटी आने तक हम कुक करेंगे। और जब तक राजमा तैयार होता है तब तक मैं भात को भी पका लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने चावल को चढ़ा दिया है। तो देखिए कुकर में सीटी आ चुका है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसे ठंडा होने देंगे। और फिर हम यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे। मैंने आपको कहा ना कि मैं आपको राजमा कढ़ाई में बना बताऊंगी। और देखिए चावल भी हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट पे निकाल लेते हैं और इसे गार्निशिंग कर लेंगे हरा धनिया के साथ। तो इसे हम साइड में रख देंगे। अब देखिए कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल और प्लस में घी और इसी के साथ इसे छौंक लगाएंगे तेज पत्ता, सूखी लाल मिर्च और साबुत जीरा के साथ और दो चार लहसुन की कलियां भी। और इसे कुक करेंगे जब तक इससे सारी खुशबू ना आने लगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे कटा हुआ प्याज और इसे भी गोल्डन ब्राउन होने तक एक दो मिनट के लिए हम कुक करेंगे। एक दो मिनट कुक होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च और लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे भी कुछ मिनटों के लिए हम कुक करेंगे।
फिर हम इसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे हल्दी मसाला और साथ में सॉल्ट। सॉल्ट मैंने राजमे में भी ऐड किया है, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिएगा। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर और धनिया के पत्ते और थोड़ी सी पानी ऐड कर इसे हम कुक करेंगे टमाटर गलने तक। टमाटर अब गल चुका है। अब हम इसमें और भी मसाले ऐड करेंगे, तो सूखीला मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और साथ में ही हम ऐड करेंगे जीरा और काली मिर्च पाउडर और इसे भी थोड़ी सी पानी के साथ हम कुक करेंगे। और जब ये मसाला छोड़ दे तब तक हम इसे कवर कर लेते हैं। तो चेक भी कर लेते हैं कि हमारी राजमा का हवा निकल चुका है कि नहीं। तो देखिए हवा भी इसकी निकल चुकी है और राजमा भी पूरी तरह से कुक हो चुका है। अब हम इसी राजमा को पूरे पानी के साथ ऐड कर देंगे कढ़ाई में और इसमें ऐड करेंगे हम गरम मसाला और इसे हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे कवर करके। और जैसा ही कवर हटाइएगा इसकी खुशबू पूरे घर में फैल जाएगी। यकीन नहीं होता तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर पर और हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि कैसा बना है। तो चलिए अब गैस को बंद करते हैं और इसे प्लेटिंग करते हैं। तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और ये रही हमारी चावल। तो दोनों हो चुका है। तो दोनों कम्बो पैक तैयार है चावल के साथ राजमा, और वो भी कढ़ाई में। तो आप इसे अपने घर पर बनाइएगा ज़रूर और इसके लिए इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए जो ये हैं। तो मेक श्योर, मुझे पूरा यकीन है कि आपको मेरी ये रेसिपी वाली वीडियो अच्छी लगी हो। तो अच्छी लगी है तो एक लाइक तो बनता ही है और हमें कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में कुछ सजेशन देना हो तो प्लीज़ दीजिएगा। और अगर आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में, रिलेटिव में, ताकि वो लोग भी इसका लुत्फ़ उठा सके। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ और मुझे सपोर्ट कीजिए आगे बढ़ने के लिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और रेसिपी का नाम है हल्दी वाले हलवा। तो आप उसे देखना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं, जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR।